जो सब प्रकार के महा आनंद का मूल भक्ति है, सब प्रकार का आनंद, यही परलोक सकल सुख पावत, मेरी शोभैया कृष्ण गुण संचो। प्रभु की भक्ति संपूर्ण सुखों का मूल है, संपूर्ण आनंद का स्रोत है। जो प्रभु की भक्ति छोड़ करके कि क्या केवल मेरी महारानी श्री राधा रानी इतना कहने से हो जाएगा क्या सब? भाई इतना ही कहने से सब होगा, कह के तो देखो, मन में, वाणी में और हृदय में बात बैठा लो। मेरे प्रियालाल, मेरे प्रियालाल। देखो जिनका ये बहुत पक्ष है साधन पक्ष पर, ये अच्छा ये बुरा ये करना, बहुत बहुत बड़ा अहम की वृत्ति से जाल बुना हुआ है। जब देखते हैं तब समझ में आता है कि अच्छा ऐसा भी प्रभु का जाल होता है। बड़े कृपा पात्र हैं जिनको ये बात समझ में आ जाए, मेरी महारानी श्री राधा रानी। नहीं तो नाना प्रकार के साधन बल पर वो भटकते रहते हैं, दैन्य हृदय में प्रवेश नहीं होता, अपने को सामर्थ्यशाली समझते हैं, तो हमारा मार्ग मिलता ही नहीं, क्योंकि ये मार्ग तो उसको प्राप्त होता है जो अजात पक्षायु मातरम खगा, जैसे घोंसले में बैठा हुआ पंखहीन बच्चा केवल मां की बाट जो होता है, ऐसे हृदय में दैन्य लिए हुए केवल लाडली लाल के कृपा की बाट जो रहा है, केवल लाडली लाल के कृपावलोकम कृपा कटाक्षम, इस पर वो जी रहा है। मेरी स्वामिनी कब कृपा करके गलबहियां दिए हुए प्रीतम के साथ आप मेरे नेत्र गोचर होगी। स्वामिनी मैं सब तरह से असमर्थ हूं, बस आपकी कृपा की ही एकमात्र आश्रय वृत्ति, दूसरा हमारे हृदय में कुछ नहीं स्वामिनी, नहीं प्राप्त करने की सामर्थ्य। अजात पक्षा कह बच्चा के पेट, बच्चा के पेट, समझ लीजिए ये आचार्य महापुरुषों के रस को प्राप्त महापुरुषों के संकेत हैं। अत्यंत दैन्य, समस्त भुवनों ब्रह्मांडों के स्वामित्व को त्याग कर स्वामिनी जी के अधीन स्वयं प्रभु हैं, जाके अधीन सदा ही सांवरो।